Rei Higuchi Paris Olympic 2024 में Japan का वो पहलवान जिसने भारत के Aman Sehrawat को सेमीफाइनल में हरा दिया। करोड़ों भारतीयों के गोल्ड जीतने की उम्मीद टूट गई। कुश्ती हमेशा से भारत में बहुत पसंद किया जाता रहा है और ऐसा हो भी क्यों ना, भारत की पहलवानी का इतिहास बहुत शानदार रहा है। भारत ने ओलंपिक में कई पदक जीते हैं लेकिन सोना नहीं जीता। विनेश फोगाट ने जब दुनिया के खिलाफ जाकर Paris Olympics के फाइनल में जगह बनाई तो ऐसा लगा कि इतने सालों की तमन्ना आखिर पूरी होने वाली है। अब तो भारत पेरिस में गोल्ड लेकर ही आएगा। लेकिन फाइनल के दिन अचानक पता चलता है कि विनेश अपनी वेट कैटेगरी से 100 ग्राम ज्यादा है और इसी नियम को तोड़ने की वजह से विनेश को फाइनल में पहुंचकर भी डिस्क्वालीफाई कर दिया गया। अगली सुबह जब देशवासी उठे तो सबको चौंकाने वाली यह खबर मिली। सभी ने आईओसी यानी कि इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी को बुरा भला बोलना शुरू कर दिया कि भाई आखिर 100 ग्राम से क्या हो जाता है, और अगर ज्यादा था भी तो कम से कम विनेश को उसको घटाने के लिए कुछ समय तो और दिया जा सकता था। खैर, खूब बवाल हुआ, बवाल अभी जारी है। लेकिन आप क्या जानते हैं कि विनेश कोई ऐसी पहली पहलवान नहीं थी जो अपनी वेट कैटेगरी से थोड़ा ओवरवेट होने के चलते डिस्क्वालीफाई हो गई हो। भारत के पहलवान Aman Sehrawat को सेमीफाइनल में हराने वाले Rei Higuchi के साथ भी कुछ ऐसा हुआ। बात है साल 2021 की। रियो ओलंपिक 2016 में सिल्वर मेडलिस्ट Rei Higuchi अप्रैल की शुरुआत में अल्माटी में आयोजित एशियाई ओलंपिक क्वालिफायर में पार्ट नहीं ले पाए क्योंकि उनका वजन 57 किलोग्राम से ज्यादा निकला। इसके तुरंत बाद Japan ने ताकाहाशी को सोफिया भेजने का निर्णय लिया इस क्वालिफायर के लिए। एशियन ओलंपिक क्वालिफायर्स में जीतना सीधे टोक्यो का टिकट दिला सकता था, यानी कि टोक्यो का टिकट मिल जाता। और ऐसे बड़े टूर्नामेंट में Rei Higuchi अपने वेट कैटेगरी से सिर्फ और सिर्फ 50 ग्राम ज्यादा निकले और अपने एक कदम की वजह से उन्होंने अपने देश की जनता के बीच में हो रहे Tokyo Olympic में हिस्सा लेने का जो उनका सपना था वो एकदम से टूट गया। हालांकि हिगुची ने हार नहीं मानी और इस बार पेरिस में अपनी कड़ी मेहनत से फाइनल में जगह बना ली है और अब वो ओलंपिक गोल्ड मेडल जीतने से सिर्फ एक कदम दूर है। ऐसे में बड़ा दिलचस्प होगा देखना कि क्या जिस तरीके से हिगुची ने कमबैक किया है, जहां मात्र 50 ग्राम की वजह से वो क्वालिफाई करने से और शायद आगे चल के मेडल जीतने से चूक गए, वही क्या इस बार ओलंपिक गोल्ड मेडल जीतकर कमबैक कर पाएंगे या नहीं, इंटरेस्टिंग होगा देखना। बहरहाल इस वीडियो पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बाकी Sports की दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप सब्सक्राइब कीजिए Sports9। नमस्कार।